Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HInd Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की मशहूर महिला पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जो कि बात करेंगी दो बड़ी खबरों पर, जिसमें पहली खबर यह है कि पाकिस्तान से भारत आई एक लड़की जिसका भारत में फ्री हार्ट सर्जरी हुई है। जी हाँ, जिसकी भारत में भारतीय डॉक्टर्स ने एकदम फ्री हार्ट सर्जरी की है और जिसको भारतीय दिल लगा है। और दूसरी ओर वो बात करेंगी भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
जी हाँ, भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें न्यूज़ की तरफ, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी आपको फौरन ही नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। और अगर नोटिफिकेशन ना आए तो दिन में दो तीन बार आके एक बार छांग लिया कीजिए कि चैनल पे कुछ आया है या नहीं। खैर, हम आपको आगे चलते हैं और न्यूज की तरफ लेकर चलते हैं। और सबसे पहली न्यूज जो है हिंदुस्तान पाकिस्तान को लेकर आई है। तो आप सभी जानते हैं कि शहबाज शरीफ साहब से बिजनेस कमेटी ने कहा है कि जी हिंदुस्तान के साथ टर्म्स ठीक किए जाएं, बाकी नेबर्स के साथ भी टर्म्स ठीक किए जाएं, ट्रेड ओपन की जाए और साथ साथ इमरान खान साहब से भी बात करने का मशवरा दिया गया है। तो जी बिल्कुल हिंदुस्तान पाकिस्तान को लेकर ये खबर तो है ही, लेकिन उससे भी ज्यादा जो अच्छी खबर है और जो ज्यादा लोग मेरे ख्याल है काफी लोग इस वक्त तक जान भी चुके होंगे वो ये कि जो pakistani media पर भी चल रही है और साथ साथ हिंदुस्तानी मीडिया पर भी दिखाया जा रहा है कि पाकिस्तान की एक लड़की, जी हाँ, इनकी एज 19 इयर्स बताई जा रही है और ये जी इनका नाम है आयशा रहमान, इनका हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया है चेन्नई में, जो कि भारत का शहर है। और हम आपको ये बताते चलें कि एक हिंदुस्तानी है जिन्होंने इनको अपना दिल डोनेट किया है और इस, इस तरह से इनका हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया है। और जो डॉक्टर्स हैं उन्होंने इनसे कोई पैसा नहीं लिया है, बिल्कुल फ्री में इनका ये ट्रीटमेंट किया गया है। कहा यही जा रहा है तकरीबन 35 से 40 लाख रुपीस तक का ये ट्रीटमेंट था, लेकिन आयशा का ये ट्रीटमेंट बिल्कुल फ्री में किया गया है। और डॉक्टर्स भी बहुत एक्साइटेड हैं कि उन्होंने बहुत कामयाबी के साथ ये ऑपरेशन कर लिया। और अब जैसा मैंने कहा कि आयशा कराची की रहने वाली हैं, वो कराची पहुंच के यकीनन उनको अब ये कहने में मुश्किल नहीं होगी कि वो है तो पाकिस्तानी लेकिन उनका दिल हिंदुस्तानी है, क्योंकि वैसे तो बहुत से लोग पाकिस्तान में ऐसे रहते हैं जो है तो पाकिस्तानी लेकिन उनका दिल हिंदुस्तानी है, और वो इस तरह से कि वो हिंदुस्तान से प्यार करते हैं, हिंदुस्तान से नफरत नहीं करते, हिंदुस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। और हम यही समझते हैं कि ऐसे तमाम ही लोग पाकिस्तान में जो ऐसा सोचते हैं उनका यकीनन दिल हिंदुस्तानी है, लेकिन आयशा तो सचमुच में उनका दिल हिंदुस्तानी है। और अब वो इनको ना कोई रोक सकता है, ना कोई टोक सकता है, ना कोई एतराज कर सकता है अगर वो ये कहें कि उनका दिल हिंदुस्तानी है। लेकिन जाहिर है कि जो जिन्होंने इनको दिल डोनेट किया वो भी एक भारतीय हैं और हम उनका भी बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, उस हॉस्पिटल का भी शुक्रिया जिन्होंने ये ऑपरेशन किया और फ्री में किया, जाहिर है कोई पैसे नहीं लिए उन्होंने, और उनका बहुत शुक्रिया, उनको सलाम पेश करते हैं। और साथ मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को भी एक प्रॉपर ऑफिशियल लेटर लिखना चाहिए और इन डॉक्टर्स का और उनके साथ जितने लोग उस हॉस्पिटल के हैं जिन्होंने इस कामयाब ऑपरेशन में हिस्सा लिया, कामयाब हार्ट ट्रांसप्लांट में हिस्सा लिया, उन सभी को हमारा सलाम है और हम उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। यकीनन यहाँ पर ये बात साफ जाहिर होती है कि रिलीजन हो चाहे कंट्री हो, नेशनलिटी हो, किसी भी चीज से बढ़कर इंसानियत है और यही हमें यहाँ पे डॉक्टर्स भी हमें यही सिखाते दिखाई दिए और भारत से भी हमने यही मैसेज लिया और यही सबक सीखा। यकीनन जो पाकिस्तान में लोग हैं वो भी बहुत खुश होंगे और भारत के लोग तो जाहिर है उन, उनकी कंट्री से ये सब कुछ हुआ है तो वो तो वैसे ही प्राउड फील कर रहे होंगे। हमें भी बहुत अच्छा लगा ये खबर जब हम तक आई और यकीनन हमारे सुनने वाले और हमारे देखने वाले भी जो है इस खबर से खुश हुए होंगे कि कराची की एक लड़की या कराची की एक बच्ची को जो है वो नई जिंदगी मिली है भारत की वजह से। और जैसा मैंने कहा कि वो बहुत आराम से कह सकती हैं कि Dil hai hindustani. बिल्कुल। और यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये भी बताते चलें कि बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर मोदी की और उनके साथ जो है वो इटालियन प्राइम मिनिस्टर की। जी हाँ, और आप लोग जैसे कि जानते ही हैं कि मोदी जी की काफी दोस्ती है इटालियन प्राइम मिनिस्टर से। बहरहाल उन्होंने ट्वीट पे ट्विटर पे लगाया है आ, मोदी जी ने कि उनको इनविटेशन आ गया है आ, कहाँ का भला जी सेवन मीटिंग के लिए। जी हाँ, जो कि बताया जा रहा है कि शायद जून में होंगी और उसके लिए उनको इनविटेशन जो है वो इटालियन प्राइम मिनिस्टर की तरफ से मोदी जी को मिल चुका है। इसका मतलब सबको साफ साफ पता है कि जी मोदी जी आने वाले हैं। अब बहरहाल बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि जाहिर है कि इलेक्शन जब कंप्लीट होंगे तभी रिजल्ट आउट होगा, पहले से किसी को पता नहीं है, बताना नहीं है, लेकिन लग यही रहा है, दुनिया को यही लग रहा है, पाकिस्तान में भी बहुत से लोगों को ऐसा ही लग रहा है कि मोदी जी ही दोबारा आने वाले हैं एज अ प्राइम मिनिस्टर।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी का अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे सबसे पहले Arzoo kazmi जी ने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खासकर पाकिस्तान से भारत आई आयशा के बारे में, जिसकी भारत में फ्री हार्ट सर्जरी हुई है और उसको भारत में एक नई जिंदगी मिली है। तो सच में वो कह सकती है कि उसका दिल जो है वो हिंदुस्तानी है। पर मेरे मन में एक सवाल आ रहा है कि ऐसी जरूरत तो भारत में कई सारे बच्चों और कई सारे भारतीयों को होगी जिनको हार्ट की सर्जरी की जरूरत है, पर पैसों के कारण वो ये सर्जरी नहीं करवा सकते। तो क्या भारतीय डॉक्टर्स उनकी भी फ्री हार्ट सर्जरी करेंगे? तो इसके बारे में आपके क्या विचार है? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और दूसरी ओर जैसे Arzoo kazmi जी ने बात की हमारे प्यारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में कि दुनिया को ये लगता है कि आएंगे तो मोदी जी, तो सिर्फ लगता ही नहीं, जरूर है, ये दावा है और ये एकदम से पूरा हो चुका है कि मोदी जी ही आएंगे, तो एक बार फिर मोदी सरकार ही बनेगी। तो इसके बारे में जो भी आपके विचार है, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।